नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन संस्थान Pariksha Plus में। कैसे हैं सभी बच्चों? bsf का अभी देखा जाए हेड कांस्टेबल का आरओ और आरएम की वैकेंसी आई हुई है और बहुत सारे बच्चे लगातार ही जब कोई नई वैकेंसी आती है तो तुरंत ही उसकी तरफ अग्रसर हो जाते हैं कि आखिर इसमें क्या है, पद कितना है, एलिजिबिलिटी क्या है, पूछा क्या जाएगा, कैसा आपका पेपर होगा, कब इसका एग्जाम होगा, तमाम चीज़ें आपके दिमाग में आने लगती हैं। और ख़ासकर तब जब आप अभी फ्रेशर हो या अभी आपने हाई स्कूल या 12th पास करके निकले हैं, लेकिन आपको क्या चाहिए, जॉब चाहिए, या आप ग्रेजुएशन भी कर लिए हो और अब आप सरकारी नौकरी की तरफ बढ़ रहे हो और आपको जॉब चाहिए, एकदम फ्रेशर हो, मतलब अभी अपने तैयारी करना शुरू ही किया है, उस समय में आपको एक डिटेल्ड जो सॉल्यूशन होना चाहिए कि मतलब बहुत ही एक ऐसी वीडियो जिसमें सब कुछ पता चल जाए आखिर क्या है bsf ro rm, कैसे इसकी तैयारी होती है, इसमें पद कैसे होते हैं, कहाँ पे नौकरी होती है, सैलरी क्या होती है, किस प्रकार से इसमें चयन होता है, सारी चीज़ों का यहाँ पे डिस्कशन आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। साथ में ही अगर आप इस प्रकार की किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे bsf की हो, चाहे सीआरपीएफ की हो, चाहे दिल्ली पुलिस की हो, चाहे फिर आपका उत्तर प्रदेश या केंद्र स्तर पे किसी भी ऐसे एग्जाम की आपकी तैयारी कर रहे हो, तो आपके लिए ये चैनल बहुत ही उपयोगी है। इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर ले बच्चों, बाकी सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको यहाँ पे देने वाला हूँ। तो इस वीडियो में मैं बहुत ही बेसिक भी समझाने वाला हूँ। ये जो न्यू वैकेंसी आई है लगभग 247 पद की आई हुई है। अभी जस्ट इसका रिजल्ट भी आया था, सिमिलर वैकेंसी थी इससे पहले 2022 वाली थी, अभी 2023 की आई है। bsf होता है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, ठीक है, जैसे सीआरपीएफ होता है सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, ऐसे bsf भी होता है। ये सारी क्या होती हैं, आर्म्स जो होती हैं वो इकाइयां होती हैं भारत सरकार की। हेड कांस्टेबल के ये पद होते हैं जिसमें आरओ मतलब रेडियो ऑपरेटर और आरएम मतलब रेडियो मैकेनिक। जैसे आप देखते होंगे कि हर विभाग में, चाहे वो पुलिस का विभाग हो चाहे सेना का विभाग हो, एक तो क्या होता है जो ग्राउंड ड्यूटी होता है, जनरल ड्यूटी, एक क्या होता है कि जो आर्मी पोस्ट होती है जो लड़ाइयां करते हैं, और एक क्या होते हैं जैसे उन्हें टेक्निकल चीजों को हैंडल करने के लिए क्लरिकल पोस्ट और टेक्निकल पोस्ट होते हैं, उनकी यहाँ पे जगह निकलती है। वो क्या होता है, रेडियो ऑपरेटर और आरएम होते हैं। जैसे आप ऐसे समझो कि आप किसी भी राज्य से संबंधित हो, फॉर एग्जांपल मैं यूपी का ले लूँ तो यूपी में डायल 112 आप देखते होंगे जो ये चलती हैं, 100 नंबर चलते हैं, डायल 100 नंबर वाले, इनमें जो टेक्निकली चीज़ें हैंडल करते हैं या क्लरिकल ऑफिस में बैठ के जो कंप्यूटर पे डेटा फीड करते हैं, सारी चीज़ें करते हैं, वो कहलाते हैं रेडियो मैकेनिक या फिर रेडियो ऑपरेटर। इनमें ये सारी जो वैकेंसीज होती है इनके डिटेल में बता दूं है क्या ये। अभी अभी अगर आप यहाँ पे देखोगे तो directorate general border security force के द्वारा अभी एक एडवर्टीजमेंट निकाला गया है जिसकी ओपनिंग जो डेट है बच्चों वो 22 तारीख, अभी आज से नहीं 22 तारीख से इसका फॉर्म भरा जाएगा, और इसकी जो क्लोजिंग डेट है वो क्या है, वो 12/5/2023 है, ठीक है। 12 तारीख इसकी क्या है, क्लोजिंग डेट है। इस बात को आप दिमाग में रखिएगा। बाकी सारी चीजें मैं बता तो यहाँ पे अगर आप देखो कि इसमें वैकेंसीज में है क्या, ये मेल फीमेल दोनों के लिए होती हैं। टोटल 217 रेडियो ऑपरेटर के पद हैं और अगर देखा जाए हेड कांस्टेबल जो रेडियो मैकेनिक होते हैं उनके 30 पद हैं। हालांकि पिछली बार ज्यादा पद थे, इस बार थोड़े से कम है, लेकिन ये ऐसी वैकेंसीज है जो हर बार अब आती है। और अब क्या हुआ है, लगातार अगर भारत सरकार को देखोगे तो ऐसे पद, चाहे सीआरपीएफ की देखोगे, चाहे bsf की देखोगे, एसएससी में जीडी वगैरह की देखोगे, लगातार पद आ रहे हैं। तो इनकी तैयारी करना आपके लिए बहुत उचित समय है। इसमें जो सैलरी होती है वो लेवल 4 के हिसाब से 7th पे कमीशन जो लगता है, ठीक है ना, ये लेटेस्ट पे कमीशन है। लेवल 4 भी इस लेवल पे बहुत अच्छा माना जाता है। इसमें सैलरी 25,500 से बनती है। इसके बाद भी इसमें बहुत सारे अलाउंसेस मिलते हैं। जो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स होता है, सबसे अच्छी बात है कि इसमें अलाउंसेस बहुत हैं, तो आपकी जो इन हैंड सैलरी होती है वो 35-40 के आसपास चली जाती है, 81,100 तक जाती है। मतलब कि इस पद पे बिना प्रमोट हुए अगर आप रहेंगे तो 81 कोई पद ना प्रमोट हो तो सैलरी इंक्रीमेंट होते होते 81,100 तक आपके रिटायरमेंट तक पहुंचती है। ये आपकी बात होती है, ठीक है। इसका स्ट्रक्चर मैं कभी आपको अच्छे से समझा दूंगा। ये सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज होते हैं, इस बात को समझिएगा। और ये परमानेंट जॉब है। वैसे तो इसमें लिखता है कि अभी परमानेंट नहीं है, but likely to be permanent, but इसे आप परमानेंट ही मान के चलो, ठीक है। 12 मई जो एज लिमिट होनी चाहिए वो 18 से 25 साल तक होनी चाहिए। और इसमें क्या होता है कि फॉर्म भरने के लास्ट डेट जो कि क्या है 12 मई है। यहाँ पे अगर आप देखोगे 12 मई इसका क्लोजिंग डेट है, तो फॉर्म भरने के लास्ट डेट तक आपका क्या होना चाहिए, आप मिनिमम 18 साल के हो और मैक्सिमम 25 साल के हो, ये आपका एज कैलकुलेशन होना चाहिए। आपको एज कैलकुलेट करना नहीं आता है तो गूगल पे आप सीधा क्रोम पे डालो एज कैलकुलेटर, आप अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल दो, वहां पे निकाल के बता देगा कि आपकी डेट कितनी हुई है, कितनी उम्र है। 18 से 25 के बीच में होना चाहिए बस, ठीक है। उसके बाद क्या कह रहा है कि रिलैक्सेशन बाकी सब में जैसे होता है, जैसे ओबीसी का 3 साल, एससी एसटी का 5 साल, ये सब कुछ वैसे ही है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, तो इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की अगर मैं बच्चों बात करूं तो एजुकेशन जो क्वालिफिकेशन है, हाँ ठीक है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन अगर आप यहां पे देखोगे 12th class ले लिया जाए या फिर आपका क्या क्या बोल दिया जाए 10th, दो कैटेगरी पे है। 10वीं क्लास अगर आप की हो तो आपके पास आईटीआई होना चाहिए 2 साल का, और अगर आप आईटीआई नहीं है तो आप 12वीं क्लास पास होने चाहिए। लेकिन 12वीं में फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ, ये पीसीएम होता है। पीसीएम का मतलब होता है बच्चों फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स। इसमें आपका 60% ओवरऑल, मतलब इन 3 सब्जेक्ट के अगर आप मार्क्स जोड़ोगे तब आपके 60% होने चाहिए। आप वैसे 55% भी पाए हो, 50% भी पाए हो, मतलब नहीं है। अगर आपके हिंदी इंग्लिश में कम है, ओवरऑल से मतलब नहीं है। हो सकता है कि आप 70% पाए हो लेकिन फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ में ओवरऑल 60 ना बन रहा हो, तो आप फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ की परसेंटेज जोड़ के बटे 3 कर दोगे तो आपका पीसीएम का क्या आ जाएगा, यहाँ पे परसेंटेज आ जाएगा। तो ये आपका 60% से ज्यादा होना चाहिए 12th में। और अगर ऐसा नहीं है तो आप 10th की हो, 10th के बाद 2 साल का आपके पास क्या होना चाहिए, ITI होना चाहिए, ये आप समझिएगा। और सबसे अच्छी बात है कि यहाँ पे जो पेपर होता है वो 10+2 लेवल पे ही आपका पूछा जाता है और इसमें साइंस का बहुत बड़ा रोल है। इसलिए मैं आपको बताऊंगा भी कि इस चैनल पे आपको साइंस की स्पेशल क्लास मैं खुद आपके लिए बहुत बेहतरीन क्लास लेके आने वाला हूँ। आपको ये खुद पता लगेगा कि IIT के द्वारा, एक बीटेक के द्वारा कितना बेहतरीन फिजिक्स पढ़ाई जा सकती है, पढ़ी जा सकती है और बहुत विधिवत तरीके से मैं आपको ये कवर करवाने वाला हूँ। How to apply, इस चीज को देखते हैं कि कैसे अप्लाई करेंगे। तो ये जब आपका खोलेगा इसके मैं एक अलग से वीडियो लेके आ जाऊंगा, वो मैं बता दूंगा। बाकी सारी जानकारी मैं दे दूंगा आपको जब ये फॉर्म आएगा। अभी इसकी कुछ चीजें हैं कि जो आपको ज्यादा जरूरी है कि कैसे इसमें सिलेक्शन लिया जाता है। इसमें 3 स्टेजेस होते हैं। एक स्टेज क्या होता है, पहला रिटन एग्जाम होता है। अभी तक ये ऑफलाइन पेपर कराते हुए आया है, एक बार नोटिफिकेशन आ जाने दीजिए कि इस बार ऑनलाइन कराता है या ऑफलाइन कराता है। ज्यादा चांसेस है कि ये ऑफलाइन ही पेपर कराए, BSF offline paper कराता है, ठीक है। इसमें होता क्या है, इस बार तो 217 और 30 मतलब कि 247 वैकेंसीज हैं और इसमें 18 से 25 एज है। ये मैंने आपको बता ही दिया कि आपकी एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए। ये आपका स्टेज 1 जो होता है, इसमें आपके क्या पूछा जाता है, इसमें आपका फिजिक्स पूछा जाता है, केमिस्ट्री पूछा जाता है, आपका मैथ्स पूछा जाता है। ऐसे मैं आपको इसका पैटर्न भी बताता हूं, लेकिन उससे पहले जान लो कि स्टेज 1 के बाद जो होता है स्टेज 2 होता है फिजिकल एलिजिबिलिटी का, PST और PT test बोलते हैं। फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट में क्या होता है कि हाइट नापी जाती है और लॉन्ग जंप नापा जाता है, चेस्ट नापा जाता है। हाइट क्या होनी चाहिए, 168 सेंटीमीटर होना चाहिए मेल का, बाकी सबके लिए रिलैक्सेशन भी है, वो डिटेल नोटिफिकेशन आएगा तो मैं बता दूंगा। फीमेल 157 सेंटीमीटर होना चाहिए। जो चेस्ट है वो मेल के लिए 80 से 85, 80 बिना फुलाए 85 फुला के, ठीक है, 5 सेंटीमीटर का फुलाने का लेते हैं। महिलाओं के लिए चेस्ट का कुछ भी प्रावधान नहीं होता है। रनिंग जो होता है ये फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट में आता है। 1.6 किलोमीटर की रेस होती है, ये 6.5 मिनट में दौड़ना होता है, ठीक है। बाकी जो फीमेल होती है इन्हें 800 मीटर ही दौड़ना होता है 4 मिनट में। लॉन्ग जंप भी इसमें होता है 3.65 मीटर का पुरुषों के लिए और 9 फीट में क्या होता है महिलाओं के लिए, ठीक है। ये लगभग आपका 10 फीट के अराउंड जाता है लॉन्ग जंप अगर बात किया जाए तो, ठीक है। ऐसे हाई जंप जो जाएगा 1.2 मीटर होता है किसके लिए, यहाँ पे मेल के लिए होता है, और यहाँ पे महिलाओं के लिए क्या होता है 3 फीट की हाई जंप आपकी होनी चाहिए। बाकी अपने अपने कैटेगरीज में रिलैक्सेशन भी होता है, उसके लिए परेशान मत होइए। एलिजिबिलिटी मैंने आपको बता दिया। अब मैं आपको बता देता हूं कि अलग से SC, RO और RM में अलग क्या है। जनरली कुछ ज्यादा अलग नहीं है, अगर आप देखोगे तो जो मैट्रिकुलेशन वाला पार्ट है मतलब 10th वाला, और equivalent from a recognised board and 2 years industrial training ITI होना चाहिए। सर्टिफिकेट किसमें, रेडियो टेलीविजन में होना चाहिए, इलेक्ट्रॉनिक्स में होना चाहिए, कंप्यूटर ऑपरेटर प्रोग्रामिंग असिस्टेंट में, या डेटा प्रिपरेशन में, या कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में, या जनरल इलेक्ट्रॉनिक्स या डेटा एंट्री ऑपरेटर में होना चाहिए, या फिर आप 12th हो 60% के साथ।
ठीक है, ऐसे एससी जो आरएम है इसमें भी क्या radio and television, general electronics, computer operator, programming assistant, data preparation, computer software, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अच्छे से देख लीजिएगा। इसमें 2-3 लास्ट में जुड़ा है, जैसे कंप्यूटर हार्डवेयर और नेटवर्क टेक्नीशियन, मैकेट्रॉनिक्स जुड़ा है, डेटा एंट्री ऑपरेटर फ्रॉम, ये तो पुराना वाला ही है। तो ये 2-3 इसमें ट्रेड और जुड़ जाते हैं, जैसे कंप्यूटर इक्विपमेंट वगैरह होता है। तो इसमें किसमें हेड कांस्टेबल, रेडियो मैकेनिक वाले में 2-3 ट्रेड एक्स्ट्रा और एलिजिबल है, इस बात को समझिएगा। या फिर आप 12th और 60% की के साथ, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ के साथ, पीसीएम के साथ। एज लिमिट मैंने आपको बता ही दिया, 18 से 25 होता है, बाकी 3 साल 5 साल क्रमशः वो होता है। ये पैटर्न आप देख लो, पैटर्न में क्या होता है, मैंने बोला कि साइंस का बहुत बड़ा रोल है, तो फिजिक्स और केमिस्ट्री मिला के आपका 40 और 20 60 नंबर, 100 में 60 क्वेश्चन आपका यहीं पे होता है। एक क्वेश्चन 2 नंबर का होता है, 60 गुणे 2 यानी कि 120, और जो कट ऑफ जाती है वो करीबन 94 से 95 अभी पिछली बार गई थी, ये मैं आपको बता दूं। मतलब अगर आपका केवल फिजिक्स और केमिस्ट्री स्ट्रांग है तो आप ये वैकेंसी आपकी है, आप इसे निकाल ले जाओगे। फिर मैथ्स और इंग्लिश और जीके में बहुत ज्यादा परेशान नहीं होना है। जीके में भी ये करंट अफेयर सबसे ज्यादा, उसके बाद जनरल साइंस। तो ये जनरल साइंस जो है, जब आप फिजिक्स और केमिस्ट्री पढ़ते हो तो जनरल साइंस वहीं से कवर हो जाता है। करंट अफेयर्स अगर आप केवल पढ़ लोगे तो आपका ये जो 20 है इसमें कम से कम 12 से 13 क्वेश्चन और कर ले जाओगे। बची केवल मैथ्स, तो उसके लिए मैं आपके लिए हूं, वो भी मैं आपको करवा दूंगा, बिल्कुल निःशुल्क में करवा दूंगा, उसके लिए परेशान नहीं होना है। तो इसके जो रिटर्न 1 की तैयारी है वो मैं करवा दूंगा, और आप मुझसे और खुद से ये वादा कर लीजिए, कमेंट में मुझे बता भी दीजिए कि हाँ सर मेरा वादा है कि फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट और पीईटी जो आपका पीएसटी पीईटी है वो आप निकाल लोगे, बाकी रिटर्न मैं निकलवा दूंगा और बहुत अच्छे नंबर से निकलवा दूंगा, उसकी कोई दिक्कत नहीं है। 2 नंबर का एक क्वेश्चन होता है, 100 क्वेश्चन होता है, 200 नंबर होता है। सबसे अच्छी बात है इसमें निगेटिव होता तो है लेकिन 1/8 होता है बच्चों। क्या होता है? 1/8 होता है, मतलब 0.25 मार्क्स केवल होते हैं। और एक चीज समझना कि जो पेपर का स्टैंडर्ड होता है वो थोड़ा सा अच्छा होता है। फिजिक्स जो होती है, केमिस्ट्री जो होती है, ऐसे जनरल नहीं पूछता, ये 10+2 वाला पूछता है। तो वो मैं आपको जब पढ़ाऊंगा तब आप अच्छे समझ पाओगे। इसके लिए आपको थोड़ा मुझसे जुड़ना पड़ेगा, अच्छे से मैं आपको पढ़ाऊंगा तो ये आपका हो जाएगा, उसके लिए परेशान नहीं होना है। ये है कि आपका जो जनरल है इसमें 38% मार्क्स होने चाहिए ओवरऑल, लेकिन जब मेरिट बनती है तो 38% का कोई मतलब नहीं रह जाता है। SC ST के लिए यही 33% है, हालांकि ये केवल लिखा हुआ है, इसका कोई मतलब नहीं है जब मेरिट बनती है तो। जो नेक्स्ट स्टेज होता है, जो सेकंड फेज होता है, वो PST PET होता है, जिसका मैंने डिटेल बता ही दिया। जो तीसरा होता है, एक चीज आप इसमें समझिएगा, डिक्टेशन टेस्ट और डॉक्यूमेंटेशन टेस्ट होता है। इसमें क्या होता है कि डिक्टेशन टेस्ट में ये होता किसके लिए है, ये आपके केवल HCRO के लिए होता है, RM के लिए नहीं होता है। इसमें इंग्लिश राइटिंग में आपको क्या आता है, 100 वर्ड्स का आपका डिक्टेशन किया जाता है, उससे आपको लिखना होता है। 50 नंबर का होता है, अगर एक वर्ड गलत हो जाता है तो आपका 1 नंबर जाता है, और एक लेटर भी गलत हो जाता है तो 0.5 नंबर चला जाता है। ये थोड़ा सा आपको एरर कम करनी है, इसकी तैयारी मैं अच्छे से करवा दूंगा। और इसमें भी ये क्वालिफाइंग होता है, लेकिन 38% आपको करना है, यहाँ पे क्वालिफाइंग का रोल है।
ठीक है, इस बात को समझिएगा। 0.5 marks will be deducted for each omission mistake of single letter. एक भी लेटर आप छोड़ दिए डिक्टेशन करने में, जैसे उसने क्या बोला, उसने बोला सपोज करो बोला लेटर, अब आपको लेटर लिखना है तो आप LETER ये लिख दिए, एक टी आप छोड़ दिए तो क्या हो जाएगा, आपका 0.5 मार्क्स कट जाएगा। या आपने कोई वर्ड गलत लिख दिया पूरा का पूरा, उसने कुछ और बोला, उसने बोला सपोज करो कोई ऐसा बोला कि कॉमन स्पेलिंग वाला या कॉमन वर्ड वाला होता है, वैसा कोई शब्द बोल दिया और आपने उसकी जगह पे कुछ और लिख दिया, तो वहां पे क्या हो जाएगा, वो भी आपका गलत हो जाएगा। ठीक है, इस चीज को समझिएगा, उसके लिए एक नंबर कट जाएगा, या कोई पूरा का पूरा वर्ड आप भूल गए हो, नहीं लिख पाए हो, तो एक नंबर उसके लिए कट जाएगा। इस कारण से यहाँ पे ये 38% लाना थोड़ा सा जरूरी हो जाता है। इसको मैं अच्छे से बता दूंगा क्या होगा। ठीक है, जिसका थर्ड फेज होता है वो क्या होता है, इसमें मेडिकल एग्जामिनेशन होता है, डिटेल्ड मेडिकल एग्जामिनेशन। ये तो बाकी जैसे होता है, क्योंकि यहाँ पे आप बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स में जा रहे हो तो आपका मेडिकल एग्जामिनेशन ज्यादा अच्छे से होता है। तो ये रही आपकी डिटेल, मैं आपको बता दिया हूँ। जो कट ऑफ है वो आप देख लो, पिछली बार SCRO की 94 गई थी और RM की 103 गई थी। इसमें पद थोड़े कम होते हैं, इस कारण से इसकी कट ऑफ ज्यादा थे। बाकी अपने अपने कैटेगरीज के, या आप कट ऑफ पिछले बार की देख सकते हो डायरेक्ट एंट्री वाले, यहीं से आपको आइडिया लग जाएगा कि आपको कैसे तैयारी करना है। बाकी एक जो जरूरी अनाउंसमेंट बच्चों जो मैं कर सकता हूं आपके लिए वो ये है कि साइंस का देखो आपका रोल बहुत ज्यादा है। और यही नहीं, ये जो मैं आपको स्पेशल साइंस की क्लास करने जा रहा हूं जिसमें आपकी फिजिक्स भी रहेगी और केमिस्ट्री भी रहेगी। पहले हम लोग फिजिक्स को कवर करेंगे बहुत 10+2 लेवल पे, फिजिक्स प्लस केमिस्ट्री। तो पहले हम लोग फिजिक्स को कवर करेंगे फिर केमिस्ट्री को कवर करेंगे। ये आपके लिए कहाँ कहाँ उपयोगी है, इस वैकेंसी में तो आपके लिए बहुत ज्यादा मदद करेगा ही। और इस बात की भी गारंटी देता हूं कि कोई कितना भी चिल्ला लेगा, कोई कितना भी कह लेगा, अगर बेहतरीन पढ़ा दे, वो क्वालिटी दे दिया, मैं उस दिन पढ़ाना छोड़ दूंगा। फिजिक्स की बात करो क्योंकि ये मेरा फेवरेट सब्जेक्ट रहा है, इस बात को मैं बता रहा हूँ। दिल्ली पुलिस में पूछता है, AWTPO में भी साइंस का फिजिक्स का बहुत बड़ा रोल है। यही नहीं, उत्तर प्रदेश के रेडियो ऑपरेटर की वैकेंसी होती है, इसमें भी हेड ऑपरेटर का होता है, ये भी आप ध्यान दीजिएगा। और CRPF में ASI, SCM और रेडियो ऑपरेटर का होता है, यहाँ पे भी सेम पैटर्न पे पूछा जाता है। तो चारों जगह पे आपका ये जो क्लास होगी वो बहुत ज्यादा मदद करने वाली है, और केवल इसी क्लास के बदौलत मैं इन चारों एग्जाम में आपके सिलेक्शन का दावा करता हूं। तो अगर आप चैनल पे नए हो बच्चों तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लो। इसकी क्लास की पूरी डिटेल मैं आपको दे दूंगा। मंडे को आपको मोस्ट प्रोबेबली शाम को 7 बजे 7 PM से एवरीडे आपको रोजाना 7 PM पे ये क्लास होगी। कहां पे होगी? Pariksha Plus YouTube चैनल पे, ठीक है, Pariksha Plus YouTube चैनल पे ये क्लास होगी आपकी। इसके लिए स्पेशल जो मैं आपको मेरी तरफ से जो मदद हो सकती है, बाकी सारी चीजें मैं आपको उपलब्ध करवाऊंगा, ऐसे परेशान मत होना है, बस आपको मन लगा के तैयारी करना है, आपका सिलेक्शन करवाने की जिम्मेदारी मैं लेता हूं। बस विधिवत आप ये 7 बजे वाली क्लास होगी, सारी जानकारी आपको मिलती रहेगी। तो सोमवार को हम लोग इस 7 बजे की क्लास में मिलेंगे और फिजिक्स को एक नए स्तर पे बहुत अच्छी तरीके से पढ़ेंगे। चलिए फिर मिलते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद सभी का, बहुत बहुत आभार। चैनल पे नए हो सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो सेशन को लाइक भी कर दीजिएगा। दूसरी बात, अगर आपका कोई प्रश्न रह जाता है तो कमेंट बॉक्स में पूछने में बिल्कुल संकोच ना करिएगा, कुछ भी पूछ सकते हैं, आपके सारे प्रश्नों का जवाब दिया जाएगा। फिर मिलेंगे, धन्यवाद सभी का।